साबका आईएस अधिकारी अते सिख चिन तक सरदार गुर्टेज सिंग ने सोशल मीडिया ते बड़े ही उत्तम विचार पेश की ते ने जिनानू असीत वाडे तक हुबहु पहुँ पहुँचाउन दी कोशिश कर रहिया उना लिखिया फते नसीब उनानू साबत इमान जिना दे मनुसम्रिती दी हिदायत है के शुद्रादे ना संबोधन आद ओ वर्तने चाही देने जिनानू सुनके नफरत गलानी दा पाव पैदा होवे एस अनुसार ब्रह्मनाने दलितानू राक्षस, दानव, चंडाल, मलेच, शुदर, दास आद नामानाल संबोधन कीता एस दे उल्ट ब्रह्मनाने पू देवता अते द्वेदी चतुर्वेदी आद विशेशनानू अपने जाती सूचक बनाया मुगल अते अंग्रेज काल विच दलित अते होर निसते वर्गाने आपना निताना पन जाहर करके राज कारदे वर्गनू अपनी हीनता अते सदीवी उलामी दा विश्वास दवोन वास्ते मनूस निती दी एस नखिद प्रथानू कायम रख्या एस दे कई सबूत सानू जाती सूचक नामा गोता दे रूप विच मिल जान देने जानवरादिया खलना वस्तर रूप विच तारण करदे ततूरा पांग सेवन करदे काले सरूप विच निरूपन करना मनूस निती दी पावना नो कायम रखन लई वाजब समझया गया शुदरपंडन दा ए तरीका नफरत दियां खाया विच्चों कड के कैलाश परबत दियां उचाया तक अपड़ाया गया शायद एसे पावना अदीन कानन बन दा किनोना कांड कड़या गया अते लिंग योनी दी पूजा शुरू कीती गई लिंगायतां विच रहद दे तौर उते गाल विच लिंग लटकौन दी प्रथा चल पई एस महाल विच पनपदे किसे बजुर्ग ने अपने नार नार लोदा जोड लिया जो बाद विच ओस दे वंशजां दी जाज पछान बन गई आम आदनी पार्टी दे किसे नीच बिरती वारे ने टिकट ना मिलन तो नराज होके 8 मार्च 2014 नू आप अगू जुगिंदर यादव दे मू ते स्याही मर देती ए आम सबाच बैठे यादव दे पिच्छों दी चोरां वांगाया अते नार खडे सुहर्द लोकां दे हुश्यार होन तो पहला ही ए कारा कर दिता यादव दा एस बारे प्रतिकर्म टाइम्स ओफ इंडिया अखबार ने 10 मार्च 2014 नू दा सफे उत्ते चापया यादव आगद है अरविंद केजरी वाल समेट साथे आगवानू अजेहिया स्थितियां दे रूबरू होना पे है मैंनू मान है के मैं उना विच शुमार हो ग ही है एठीक लानतिया पंथली हुंदा सी जो के जान के कटिया हरकतां करके लुकांवल्लों अपमानत हुंदा सी कबीर जी ना जुड़ी एक साखी अनुसार एक राजे ने मर्न उपरंत कोडे दी लिद दा पहार वेख्या जो उस नू खाना पेना सी क्योंकि उस ने किसे व सिर्दता कारण राजे दा जीवन काल होर बता दिता गया ओ योजना अनुसार एक नौजवान औरत नू होदे विच बिठा के हाथ विच शिराब दी सुराही लैके स्वेरे बस्तियां विच निकड़ जावे हते सारा दिन बजारां विच्चों लांगदा रहे सारे लानता करंदी तरकीब खास तोर उत्ते मत काली लानतिया पंथ दा तार्मक अकीद है गंड जां गंद आद कई गोतां दीवी कुछ अजेई कारना विच उत्पती हुई नजर आउंदी है बाबू लफज बारे शक नहीं फार्सी विच बाबू शब्द दा अर्थ है बू समेथ ज जड़ां विच ओ दार है जदो इस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल विच हिंदोस्तानी कलर्क परती करने शुरू की तेसन अगरे सै करमिया नू इना विच्चों खास तोर ते इना दे माच्छा पात विच्चों मसालियां आदी बदबू आंदी सी ओ इना दा तिरसकार कर लगे बंगाली बाबू आनू ए मनुस्मिर्टी दी रोष्नी विच वाजब ही जाप्या होवेगा गुलाम लोकां विच हाकम दे नाल बैठन वालेयां दी बहते जत सी हौली हौली ओ वी इना नू बाबू आखन लाग पे बंगाल बिहार पूर्वी यूपी विच ए आखर ओसमा आया जदो बाबू अख़वान वाले रिजंदर प्रसाद पारत दे पहले सदर बने एहो वड़ा बदलाओ लवज लाला विच आया जदो मगरूर मुसल्मान हिंद दा राजा बनेया ता ओस ने वेखिया कि कई हिंदू मुसल्मान ना तो भी वदिया रहन सहन अकदेसन ओस नू फिकर होया कि खिते कोई सत्तातारी मुसल्मान समाज दा अंग सनमान जनक दिश्दे गुलाम हिंदू नू गलती नाल सलाम ना कर बैठे एस डरों हिंदूआ नू कानूनन हिदाय दिती गई कि आपनी आस्तीन उते लाल रंग दी टाकी लाके रखन मुसल् लई चाट लाला वजों शनाक्त करन लगे गुर्बानी विच लाला शब्द नू गोले दा समाना ठक जान के बरतिया गया है सने सने कीमती कप्णयां उते वदिया टाकियां लाण वाले आपने आपनू लाला अखवा के प्रसान होन लगे हाते अंत उना तो नीवे वर्गा दी महरनाल लाला समाज विच सतकार दा सूचक लवज बन गया अंदी ग्यान विहोनी रयत ने एस नू सन्वान बोदक बना के अपना लया लाला मुरलीतर लाला लाजपतराय लाला जगत नरायन अजेही विचारतारा अनुसार ही लाला अखवान विच फखर महसूस कर दे कहे बाईतार दे सारे राजे अपना पिछोकर राजपूतां तो मान दे सन्वे मुखल राजदे अधील नहीं सन् नाहीं एकले मुखल फॉज दा मुकाबला कर सक्थे सन् एकठे होके विरोध करंदी इच्छा शक्ति नईसी रख़दे दसमें पात्षा दे उपदेश ने आते बिना हील हुजत नजराना हाजर करदे रहन दी नीती अनुसार बाईतार दे बाई राज कुमारा नू बंदक बढ़ा के मुगल दर्बार विच रखना शुरू कीता सी जहांगीर ने इना सारें दा अधीन अर्द मुसल्मान दा दर्जा द्रिड करण लई इना नू मियां अखना शुरू कर दिता मियां इना दा लकब अते फेर उपादी बन गया आखर एशब्द मान सनमान दा सूचक लफज बन गया राजे अपने आपनू मियां अखवाउन फखर समझन लगे हौली हौली इना दे रिष्टेदार ते पाई आदवी मियां अखवाउन लग पए आखर हर राजपूत नू चापलूस मियां आख के संबोधन करन लगे जिस शब्द नू जहांगीर ने लाचारी, हीरता अते इसलाम दे जिम्मी रुत्बे दा प्रक्टावा करन ली वर्तिया सी ओही आखर सनमान सूचक बन गया अते आदर योग रियास्ता दे मुखिया ने एस नू अपना लिया एमेता नी नीरत चौधरी आख दा के हिंदोस्तान सिर्के दाधवीप है जिते एस दे मंत्रा दा असर कबूल के बड़े बड़े ओधियां रुत्बियानू मानन वाले लोग आम मनुखा तो अपने आपनू सवा फुट चा समझन वाले सवाई राजा मान सिंग वर गे सब मिटी दियां मूरता होके रह जान देने आखर निस्तल होए गुलामा वांग अपनिया जंजीरा नू गयने समझ के चुमबन लग जान देने गुलामी विच सा लैन नू कुझ सौखा बनाऊन लई शायद किसे पुरातन समय किसे मजबूर बजर्ग ने मकड गोध अपने नाल चमेड लिया होएगा वरना एना जलालत पर या लवज कौन खुशी नाल अल जा गोध दे तौरते वर्त दै पाईकान सिंग नाबा दे महान कोश मुताबग मकड दे अर्थ ने पढ़वा लुच्चा गुंडा मकडी दा नर सिख राजयां दे समय एस रीदी एक होर बनगी वेखी जा सक दी है सिखी तों प्रेरत वालिया गोध दे कुछ साव लोका ने एक दंद कथा अनुसार आपने आपनू पतवालिया अखना शिरू कर देता ए उना समया दी गल है जोदों वालिया अकवाण वालिया दे बहुते लोक पत्याले दे दरबार विच राजयनू रिजाउन लई मस्खरियां दा तंदा करन लग पैसन सत्ता दे केंदर विच होन कारण इना दा कसब मशाहूर अते बदनाम हो गया होवेगा अंत पत्वाले वालिया लोका ने अपना गोत तब्दील करके पत्वालिया कर लिया जापदा है एक था एस लेखक ने एक सुय तो सुनी जिसनू शेख अब्दुल्ला दी निग्रानी लई तैनात कीता गया सी वो आखरी दिना विच चंडीगर दे 18 सेक्टर विच बास गया सी अते होमियो पैथी दा हकीम अखवान दा सी उसमें दस्या के एक कॉल ब्रामन जिडा के जम्मू कश्मीर दा मुख सकत्तर सी बड़ी कट्या किस्म दी चाप लूसी कर दा सी जदो लम्मी नजर बंदी तो बाद शेख अबदुल्ला मुख मंतरी बनेया ता ए ओस नाल आम विख्या जान दा सी एक शाम शेख अबदुल्ला खाना खान लई बैठा ता ओस ने कॉल नू भी नाल बठा लेया मुर्गे दिया जेडिया संखिया उत्तो माज खाके ओ प्लेट विच पासे सुट देवे कॉल उस नू चुक के चूसन लग जावे शेख ने अखान ते चेरे दे हाव पाव नाल इशारे करके कई वार वर जया पर उस ने सूग परी कारवाई पूरी टीटता नाल जारी रखी शेख अब्दुल्ला नू दंदा दी पायरिया बिमारी सी आखर शेख कोलो ना रिया गया उसने बड़ी नफरत नाल उसनू आख्या हराम जादे चापलू सी की भी हद होती है कम से कम हाईजीन का तो ख्याल रखो अजेही आत्म गिलानी दी मानसिक्ता विचों पनप देने हीन ता दे पाव जो गुलामी नाल रल के मनुख नू बे अन्खा जीवन जियोन दा आदि बना दिन देने हीन पाव आत्म गिलानी हते दास्ता दी चारों तरफ पसरी एस गाडी तोंदनू आखर गुरुनानक दे उपदेश ने खक्म किता जोदो गुरुनानक सिंग रूप तार के बुक्या ताई म्रिगावली बने वहम परम डर सब एन्ने वेगनाल मनुखी जीवन चों मनफी हो गए के उना पजे जांदियां दी तूडवी तीरज तार के पल पर दी होंदना दरसा सकी गुरु रामदास ने निजी पीडा दी नहीं बलके समाजक दर्दा दी व्याख्या कर दियां फरमाया सी हम रुलते फिरते कोई बात ना पूछता गुरु सत्गुरु संग कीरे हम थापे दस्मेश ने सरदार सिंग ते कौर आद लफजानू सिखाले टुकमे जानके वर्तन दा हुकम कीता दस्मेश दे सिंग अते कौर नाम उलेवी स्वैमान दा अते आम लोकां दे वाजब उठान दा दोरा संकल्प साफ नजरा रहे है लोकां ने अपना आत्म विश्वास दुबारा हासल करना सि उना ने चूठे दिवाजा करनवाले राज करदे वर्ग दे समने अपने आपनू हीन दसके मम्योना ने सि उना सिंग अते कौर दी पदवीतारन करके बतोर मनुख उना दे बराबर होके आत्म संदमान दे तक्त उते पैर रखना सी एसलई प्रमात्मा रूप महा पर उपकारी दसमेश ने अपना बिर्द पार ब्रह्म गुर्देव नीक्चो उच थपे पाल दियां हिंद नू हीन पावदी जिलानत विचो सदा लई कड़िया अते सिंग ते कौर नाम बक्ष के हन्ने हन्ने मीर स्थाप कीता सदियां तो तिरसकारे जांदे गुमनाम लोग वड़े पर उपकारी हो निबड़े पाई संकत सिंगतां किरदार पक्खो एन ना उच्चा हो गया के सच्चे साहब दे वस्तर तारण करके जिगा तोड़े कलगी सजा के साहबां दे अध्यात्मक सरूप नार इकमिक हो मिठे प्रसादे बेहियां रोटियां हो दियां सन ओ पोखनु कडाका जानके कट लन दे अते गंडेनू रूपा पाव चांदी दा वर्क समझ के शुकर शुकर कर चुले पड़ दे इनाने निराशा विच डुब्बी हिंद दी फिजा उते चर्दी कलादा सूरज आपने अ मुजज़ा समझन लई मजबूर हो गई अपनी तरम दी पैन बेगम समरू दे कैन उते बगेल सिंग ती हजार दी फौज नाल मुगल समराज नाल राखा बन के तीस हजारी बैठ गया पर बादशानू लख बेंतियां करन उते वी दर्शन देन तो इनकारी सी एज लई के कोर्निश जरूरी सी उते हथियार लेके जान भी मना ही सी आखर हरम दियां बेगमां दा सद्धा ना ठुकरा सकया आते खास इंतजाम करके बादशानू मिलन गया बादशा ने सिंगा दे शस्तर सजा के कोड सवार होके दर्बार तक और उते इतराज ना कीता आते कोर्निश करन वास ते बगेल सिंग दे नाल आपना एक नौकर दे दिता एक अजेहा नौकर बादशा ने आपने कोल खडा कर लिया बगेल सिंग कोर्निश वाले पड़ा उते फते घजावे आते ओस नाल तायनात नौकर कोर्निश करे ओद्रों बादशा दे नाल खडा चाकर फते दा जवाब देवे अते आप बादशाक कोर निश्परवान करें। जवाब देवे अम्रिद्धियां पंच चूलियां छक के संसार प्रसिद जर्नेल बन उब्रन दे एहसास नू हैरान हो सलोंदा अते काजी नूर महम्मद वांगू इना दे सोले गौंदा ना ठकडा नीचो उच करे मेरा गोविंद का हूते ना डर है।